पहली बार हुआ ऐसा काम जो नहीं कर पाई विराट कोली जिस काम के लिए पूरा दम लगाते रहे दुनिया के बड़े से बड़े दिगज क्रिकेटर वो काम स्प्रिति मंधाना ने कट दिखाया खुशी से जूमने लगे विराट कोली सर जुकाय हुए चेयर पर बैठी थे स्प्रिति मंधाना चेहरे का उड़ गया था रंग तभी पैरे ने दिली कैपिल की गेंदबास की करदिक उठाई कुर्सी छोड़कर उचलने लगी स्प्रिति मंधाना तीन बॉल पर चाहिए थे चार रन तभी हुआ ऐसा चमतकार आरसिबी का खाता विराट कोली के तूफान से पहले आगे स्मृति मंधाना का तूफान जीत के बाद आरसिबी के महिला खिलाडियों ने मैदान पर कर लिया लूंगी डांस तभी विराट कोली ने दे दिया बहुत बढ़ा गिफ इधर विदेश से विराट कोली का विमान पहुँचा भारत पहुचते विराट कोली ने सबसे पहले फाइनल में पहुची आरसिबी की टीम को ऐसा गुरो मंत्र दिया कि दिल्ली कैपिडल्स की टीम जीता हुआ मैच हार गई एक वक्त था एक 11 गेंदों पर चाहिए थे 12 रन चार गेंदों पर चाहिए थे 4 रन रु पहुच्छ में क्या कुच हुआ ये बताएं उससे पहले आपसे पूछना चाहते ही कि क्या इस पार आरसिबी इंडियन प्रिमियर लीग जीत पाएगी बता दे कि आरसिबी विराट कोली के नेतरतों में 2016 में पुर्शो की आईपियल मुकाबले में फाइनल में पहुची थ रॉयल चैलेंजर्स पैंगलूरों ने दिल्ली कैपियल्स को दिल्ली केरोन जिटली स्टेडियम में हराते हुए अपना पहला खिता जीता इस तरह से दिल्ली टीम का लगातार दूसरी बार चैंपियन बनने का सपना चकना चूर हो गया रिचा गोष्ट ने 14 गेंदों पर चौके लगाए और नाबाद 17 रन बनाए रिचा गोष्ट ने 20 वर की तीसरी गेंद पर विनिंग चौका लगाया तो स्टेडियम में रसीबी के फैंस के चेहरे पर खुशी देखते ही बन रही थी जबकि अलिस पहरी ने दूसरे चोर पर 37 गेंदों में 4 चौके किदम पर 35 बना कर नाबाद रही बता दे कि दिल्ली केपिल्स की तीम 113 रन ही बना सकी थी जबकि बैंगलोर ने 19 तर्शमलों 3 ओवर में 115 रन बनाते हुए 8 फिकेट से मुकाबला और ट्रॉफी दोनों जीत ली छोटे लक्षी का पीछा करने उतरी रोयल चैलेंजस पैंगलोरू को ज मिन्नू करते हुए दिल्ली को पहला विकेट दिलाया इसके बाद एलिस पैरी मैदान पर उतरी और उन्होंने कप्तान के साथ मिलकर स्कोर को आगे बढ़ाया दूसरी तरफ दिल्ली की गेंदबास डॉट से प्रिशर बना रही थी तो मिन्नू मनी को शौट खेलने के चकर म कप्तान मंधाना अरुन धती को कैच थमा बैठी वो 49 गिंदों में तीन चौके के दम पर 31 रंट होके इस तोरान पैरे ने औरेंज कैप की दोड़ में विपक्षुी कप्तान लैनिंग को पीछे छोड़ते हुए लक्ष्य हासिल कर लिया इससे पहले दिल्ली कैपिलिल्स मह प्रिमियर लीग फाइनल में रॉयल चैल्जस पैंगलूरू के खिलाफ टॉस जीत कर बल्लेबासी करनी का फैसला किया दोनों टीम ने पिछले मैच की अंती में कादश में कोई बदलाव नहीं किया शुरुवाती च्छे और में शिफाली वर्मा और मैग लैनिंग ने जब कि इसके बाद सोफी मॉलिनेक्स ने मोचा संभाला और चार गेंदों में तीन विकेट जटकते हुए पूरे खेल का रूप रंग बदल दिया उन्होंने पहले शिफाली वर्मा को 44 पर सीमा रेखा के पास वारेहम के हाथो कैच कराया तो तीसरी और चौथी गेंद पर जेम लेकिन वो स्टम्ट के आगे पकड़ी गई इस तरह दिली की एक और उमीद ने दम तुड़ा तो 14 वे और में आशा शोबना ने कॉप और जेस जॉनसन को आठ और तीन रन पर चलता किया तो स्कोर 90 रन के अंदर 6 विकेट हो गया श्रियंका ने इसके बाद 3 शिकार किये उ कि आखरी ओर में अरुन्धती रेड़ी और तानिया भाटिया कॉओड किया वहीं राधा यादो बारत रन पर आउट हुई